जय हिंद दोस्तों, Udcra में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों अभी हम बात करेंगे केरला T20 women's trophy का जो अगला मैच है, जो कि Team रूबी और Team एम्बर के बीच में खेला जाएगा। दोस्तों इस मैच के बारे में तो काफ़ी इंपॉर्टेंट मैच है दोस्तों, दोनों ही Team में अच्छे खासे प्लेयर्स मौजूद हैं, बट कौन से प्लेयर्स को आपको Team में रखना है वो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना दोस्तों, तभी आप जीत पाओगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, बट शुरू करने से पहले आपको अगर मैच के बारे में थोड़ा सा अपडेट करें दोस्तों, ये केरला T20 trophy का दोस्तों सेकंड मैच है। कौन सा मैच है? सेकंड मैच है। फर्स्ट मैच 9 बजे से होगा, सेकंड मैच 1 बजे से आपको खेलते हुए आप देखेंगे दोस्तों। तो चलिए अब यहाँ से Team देखते हैं, प्लेयर्स को Team में लेते हैं दोस्तों। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, बट शुरू करने से पहले दोस्तों आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, देखिए ये सब्सक्राइब वाला बटन है दोस्तों, जल्दी से सब्सक्राइब वाले बटन को प्रेस करिए दोस्तों। इससे क्या होगा, आप हमारे साथ जुड़ जाओगे दोस्तों। और हमारे साथ जुड़ने का क्या फ़ायदा है दोस्तों, जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करेंगे दोस्तों, नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। उसके लिए सब्सक्राइब वाले बटन को प्रेस करिए और नोटिफिकेशन को दोस्तों आपको क्या करना है, ऑल करना है दोस्तों। और नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए ताकि जब भी हम वीडियोज़ अपलोड करें नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर देखिए मोर का ऑप्शन आपको दिख रहा है ना, देखिए यहाँ पर मोर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर मोर वाले ऑप्शन को प्रेस करना है। देखिए दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन हो जाएगा, सबसे ऊपर है दोस्तों हमारा जो प्राइम टेलीग्राम चैनल है दोस्तों उसका लिंक। दोस्तों हमारा प्राइम टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको सबसे ऊपर दिख जाएगा। तो इस वाले टेलीग्राम चैनल पर आपको क्या मिलेगा दोस्तों, टेलीग्राम चैनल से जुड़ने से ना आप सबसे पहले तो हर एक मैच के यहाँ से ऊपर अपडेटेड रहोगे। एक तो अपडेटेड रहोगे फर्स्ट, सेकंड दोस्तों आपको प्राइम Team मिल जाएगी दोस्तों, हमारी जो प्राइम Team हम प्रोवाइड करते हैं वो आपको मिल जाएगी। उसके अलावा दोस्तों हम इस वीडियो में ना आपको एक Team प्रोवाइड करते हैं, उसमें बहुत सारे चेंजेस होते हैं। तो इस टेलीग्राम, ये वाला लिंक आपको इस टेलीग्राम पर यहाँ से आपको ज्वाइन करने में हेल्प करेगा। यहाँ पर दोस्तों आपको टेलीग्राम पर टॉस होने के बाद अपनी जो फाइनल प्राइम Team होती है दोस्तों वो हम आपके साथ शेयर करते हैं। तो जल्दी से जुड़ जाओ दोस्तों, अगर अभी तक नहीं जुड़े हो दोस्तों आप हमारे चैनल के साथ। तो देखिए यहाँ पर नीचे जहाँ पर आपको ब्रॉडकास्ट का बटन दिख रहा है दोस्तों, यहाँ पर आपको क्या दिखेगा, ज्वाइन का बटन दिखेगा। तो नहीं जुड़े हो दोस्तों जल्दी से जुड़ जाइए। तो चलिए दोस्तों अभी मैच के बारे में आप दोस्तों इस मैच की अगर हम बात करें तो सबसे पहले यहाँ से हमें मैच पे चलना होगा।
उसके बाद यहाँ से हम क्रिएट Team पर चलेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ से अगर हम ग्राउंड के बारे में, मैच के बारे में, वेन्यू के बारे में थोड़ा सा आपको बताएं तो वेन्यू वही है दोस्तों जहाँ पर मेंस के मैचेस हुए, मतलब Saint Xavier college stadium, Saint Xavier college ground पर मैच होने वाला है। बट मेंस के गेम में जैसा आपने देखा 150 160 इजीली बन रहा था दोस्तों, बट ये स्कोर आपको सेम टू सेम देखेंगे नहीं दोस्तों। आप ये स्कोर आपको 90 100 कुछ इसी के अराउंड आपको स्कोर देखने को मिलेगा। तो आप यहाँ से 90 से 100 के बीच में आप स्कोर देख सकते हो, ज़्यादा भी होना 110 बन जाएगा, बट उससे ज़्यादा शायद आपको बनता हुआ दिखेंगे नहीं आप। तो वही है। बाकी यहाँ से प्लेयर्स कौन कौन से इंपॉर्टेंट है देखिए, रूबी की तरफ से यहाँ से विशन माया, फिर यहाँ से वैष्णा आपको खेलते हुए दिखेंगे दोस्तों, दोनों अच्छे प्लेयर्स हैं। बैटिंग सेक्शन से यहाँ से गायत्री देवी, जी दिव्या, पोनुकुट्टन, गोविंदाना, पी बंद्रा यहाँ से इंपॉर्टेंट I Joseph के साथ। ऑलराउंडर में दोस्तों CMC Najla, T Sahani, Renusha, Antony, नाजुन यहाँ से नाजनीन, फिर एम अलीना और के जोश आपको यहाँ से खेलते हुए दिखेंगे। बॉलिंग सेक्शन से बात करेंगे, बॉलिंग सेक्शन से आपको एम रागी, एस अथीरा, अनुश्वरा और एम ऐश्वर्या और यहाँ से जितना शायद खेलते आपको दिखेंगे नहीं दोस्तों। ये कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं जो आपको खेलते हुए दिखेंगे। तो अभी चलिए इंपॉर्टेंट प्लेयर्स को लेते हैं और Team बनाते हैं दोस्तों, जो आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि आप यहाँ से प्राइम Team देखने आए हो ना हमारे, तो प्राइम Team आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए प्राइम Team यहाँ से बना के आपको दिखाते हैं। फैंटेसी के हाँ सेक्शन पर चलेंगे। बाकी हाँ यहाँ से देखिए, अगर Team के विनिंग चांसेस की बात करें, एम्बर के जीतने के चांसेस ज़्यादा है क्योंकि लास्ट 5 में से 2 मैच ये Team जीती है, और यहाँ से रूबी की Team ने दोस्तों 5 में से एक ही मैच ये Team सिर्फ जीत पाई है। तो वही है। तो यहाँ से दोस्तों अभी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स को हम चूज़ कर लेते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ से विकेट कीपिंग सेक्शन से दोस्तों यहाँ से विशन माया आपके लिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों, एक सिंगल प्लेयर, क्योंकि यही आपको यहाँ से, एक सेकंड, ये नहीं दोस्तों, विशन माया वैशाना आपको खेलते हुए दिखेंगे बट इंपॉर्टेंट है नहीं दोस्तों। यहाँ से फिर बैटिंग सेक्शन से बात करेंगे कौन से प्लेयर्स इंपॉर्टेंट है। बैटिंग सेक्शन में जी जी देवी है, जी दिव्या है, यहाँ से पोनुकुट्टन, गोविंदाना, बट मेरे हिसाब से ना जी देवी, जी दिव्या और पोनुकुट्टन ये 3 प्लेयर्स इंपॉर्टेंट, बाकी इसके अलावा कोई मुझे अभी के लिए तो इंपॉर्टेंट लग नहीं रहा। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करेंगे दोस्तों, ऑलराउंडर सेक्शन से कौन इंपॉर्टेंट है? ऑलराउंडर से CMC Najla है दोस्तों, जो हमारे कैप्टनसी भी के यहाँ से दावेदार भी बनेंगे। उसके अलावा दोस्तों यहाँ से एंटनी है दोस्तों, एलिना है दोस्तों, ऑप्शन ढेरों है, बट मैं यहाँ से नजला को रखूँगा, अनुश्री को रखूँगा, सहानी को, नजीन इंपॉर्टेंट है, एंटनी इंपॉर्टेंट है, हाँ तो इन दोनों को रख लिया। तो यहाँ से देखिए हम यहाँ से हमने 4 ऑलराउंडर्स, 3 बैट्समैन और एक विकेट कीपर हमने अपनी Team में रख लिया है दोस्तों, आप जैसा कि आप देख पा रहे हो।
फिर दोस्तों यहाँ से बात करेंगे हम बॉलिंग की। तो बॉलिंग से कौन इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ से बॉलिंग से बात करेंगे। हाँ, बॉलिंग से देखिए एम रागी है, जे जिशा है, एस अरिथा है दोस्तों। ये तीन प्लेयर्स इंपॉर्टेंट है। मैं तीनों बॉलर्स को रखूँगा दोस्तों। मेरे पास तीन बॉलर्स लेने का ही ऑप्शन है, मैं तीन बॉलर्स को Team में रखूँगा। तो आप देख लीजिए दोस्तों, हमारे Team आपको कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। तो आप एक बार हमारे सारे प्लेयर्स का गौर से देख लीजिए, इसमें किसी भी तरह का कुछ भी चेंज होता है वो आपको टेलीग्राम पर हम ज़रूर अपडेट करेंगे दोस्तों। आपको कुछ नहीं करना, आपको जस्ट टेलीग्राम चैनल से जुड़े रहना पड़ेगा, तभी दोस्तों आपको वन साइडेड आप विनिंग कर पाओगे दोस्तों। तो यहाँ से चलिए अभी यहाँ से ना बात करेंगे हम कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की। तो कैप्टन दोस्तों यहाँ से कौन होंगे? कैप्टन दोस्तों यहाँ से हमारे Team के होंगी ना दोस्तों। तो कैप्टनसी हम यहाँ से देंगे CMC Najla का है दोस्तों, हमारे कैप्टन बनेंगे। वाइस कैप्टनसी यहाँ से जी दिव्या को बनाएंगे दोस्तों। तो Team का प्रीव्यू देख लीजिए, कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। इसमें किसी भी तरह का चेंज होता है वो आपको हम टेलीग्राम पर अपडेट करेंगे। बाकी वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक, चैनल पर नए सब्सक्राइब ज़रूर करना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद सभी को।